MODELER KITCHEN हर घर की लेडिस का सपना हमारा घर में भी MODELER KITCHEN हो आज के वीडियो में उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनका बजट ना के बराबर है बद चाहत है कि हमारे घर में भी MODELER KITCHEN हो Metro City हो या Big City हो 70% के आसपास घरों में MODELER KITCHEN है पर उन लोगों किया जो विलेज या रूलर एरिया में रहते हैं, उन एरियाओं में तो मौडलर किचिन ना के बराबर होते हैं आज के वीडियो का टॉपिक है मौडलर किचिन मत 18,000 रुपे में यकीन नहीं हो रहा, पूरा वीडियो देखो, वीडियो इसकिप मत करना, जो मैं आपको किचिन बता रहा हूँ, वो विल्डर्स यानि हमने फ्लेट्स में भी इंस्टॉल की हुए हैं, आइडिया हमारा है, त तरीके से किचिन बनाया था, जो आज तक यूस हो रहा है, अगर वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बैल का आइकन ओपन करें, ताकि हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, दोस्तों को शेयर करें, जिनका न्यू मकान बन रहा है, या जिनके घरों में मौडलर किचिन नहीं है, हम एक रफली आइडिया ले ले लेते हैं, धाई बाई 10, जो जायतर किचिनों का एरिया होता है, हम उस एरिया की बात कर रहे हैं, जहां पे मौडलर किचिन बनेगा, यानि वुड यूज होगा, वीडियो में मैं आपको वो ही बता दूँआ कि मोडलर किचन की नपत यानी नापते कैसे हैं बहुत से कार्पेंटर इसमें ही कन्फ्यूज कर देते हैं और आपसे डवल पैसे ले जाते हैं उसको नापने में ही इस वीडियो में जो आपको मोडलर किचन बना रहा हूँ उस में क्या-क्या सामान की जरुवत पड़ेगी, पहले उस लिस्ट को देख लेते हैं. दोस्तों, ये रही हमारी मॉडलर किचिन की लिस्ट, जैसे कि मैंने आपको साइस बताया था, दस बाई धाई यानि 25 स्कॉाइर फेट, नमबर वन हमें ऐलमूनियम के पाइप चाहिए होंगे, जो एक डेड़ के होंगे, वो हमें तीन चाहिए होंगे, याद रखे, एलमूनियम का पाइप आप जब भी आप लें, तो इसकी जो वजन होना चाहिए, वो कम से कम 800 गिराम होना चाहिए. सेकंड डूर, इस डूर हैंडल, डूर हैंडल आप लो तो सिर्फ 6 इंची के ही लेना, 6 इंची से आप बड़े लोगे या छोटे लोगे तो वो किचिन में अच्छे नहीं लगते हैं. टाइड इस बास्केट, बास्केट आपको 6 लेनी है, 6 कैसे यूज होंगी वो मैं आगे बताऊंगा वीडियो में, 17 बाइब 20 की, बास्केट का जो वायर होगा, उसका जो साइस होगा, वो होगा आपका 5 mm की. फोर्थ इस चैनल, चैनल आपको लेनी है स्टील में, स्टील में भी आती है और आइरन में भी यानी लोहे में भी आती है, तो आपको लोहे वाली नहीं लेनी है, स्टील वाई लेनी है, आपको 6 सेट लेने हैं, जिसमें एक पेर में दो चैनल निकलते हैं. PVC टककर टेप जो हम पल्ले बनाएंगे उसके टककर में जो टेप लगेगा मैचिंग में उसको हम PVC टककर टेप कहते हैं हाडवेर में आपको EL पत्थी लेनी है स्कूरू लेने है प्लास्टिक की गिट्टी लेनी है जो हम स्कूरू कर सकें जानिके उसको लगाके ने के बाद पेज कर सकें उसमें फैबिकॉल हीट लेना है आपको PVC टकका टेप चुपकाने के निए 500 ग्राम MDF ग्रीन बोर्ड लेना है आपको 2 इसका साइज जो आता है वो आपका 8 बाई 4 का आता है यानि 32 स्कॉयर फिट का एक बोर्ड होता है फाइनल इस लेबर लेबर क्या कॉस्ट होगी क्या होगा वो हम नेक्स्ट आपको बताएंगे अब उस किचिन को आपको दिखाते हैं जो हमने 3 साल बेने मैनुफेक्टरिंग किया हुआ है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं बलैक एंड वाइड कलर मार्बल टाइप में इसको हमने स्टॉल किया था अब इसको मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ पल्ला यह देखिए चैनल इसमें आराम से चल रही है कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है आप नीचे वाली प्लेट्स वाली देखिएंगे तो वो भी आराम से चल रही है कोई प्रॉब्लम नहीं है तकरीबान इसको तीन साल हो चुके हैं बनाय हुए हमें इस किचिन को यह हमारा सिंक एरिया है अब आप देख सकते हैं इसमें एल्मॉनियम का पाइप हमने किस तरीके से फिट किया हुआ है यह एल्पत्ती देख रहे हैं खवजे के ऊपर जो एल्पत्ती लगी हुई है वो मैंने आपको नोट भी कराई हुई है अब यह पाइप जो पूरे एरिया में लगा हुआ है यह वाला पाइप यह देखिए तीन साल से अब भी ऐसे ही है और यह चारों तरफ लगना है स्टार्टिंग से लेके और लास तक आप वीडियो तक देखेंगे वो मैं आपको अभी दिखाऊ हुआ लास तक ऐसी लगा हुआ है अब तक इसकी जॉइंट कहीं टस्से मस नहीं हुआ है इसमें कबजे हमने लगा हुए है एल बिहारी वाले जो HD आते हैं वो अफसे इसमें चल रहे है यह देखिए हमारा इसमें सैल्फ पड़ा हुआ है इसको हम ओपिन करते हैं इसमें सैल्फ पड़ा हुआ है सैल्फ भी आराम से पड़ जाता है तीन साल से हाड़वेर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, यह हमारी एल पत्ती है, एल पत्ती इस तरीके से ग्राउंड की जाती है, एलमुनियम का पाइप जो मैंने आपको बताया था, वो सीधा सीधा खड़ा हो जाता है, अपने किचिन बास्किट के अकॉर्डिंग, क्या स एक कबजा देखिए, आप इसमें एक एक पेश लगा हुआ है, बट इसका जॉइंट या पेश अब तक स्कुरूट कोई भी डीला नहीं हुआ है, यह हमारा कॉनर है, यह जो पाइप देख रहे हैं, आप मैंने आपको दिखाया था, एलमुनियम का, यह लास तक आया है, य इसी तरीखे से आपको किचिन बनवाना है, तीन साल तो यह हो चुके हैं, जो मैं आपको वीडियो में और दिखा रहा हूँ, उसको तकरीबर दो साल हो चुके हैं, अब बात करते हैं हम टोटल की, फर्स्ट हमने एलमुनियम के पाइप ले हुए थे, आपको दिखाया था, जो पहले हम चार्ट आपको दिखाया था, उसको ही हम सेकंड चार्ट में लेके आए हैं, वही चीजें इसमें लिख्यू हुई हैं, बट इसमें with amount के साथ हमने आपको दिखा रहे हैं, जैसे कि हमने एलमुनियम पाइप ले थे इसमें, तीन पाइप हमने इसमें पहले आप आपको Pipe लेना है इसकी cost जो आएगी तकरीबन 300 रुपे इसका एक Pipe आपको मिला 900ौइक के आसपास नीचे आपको इसका cost आएगा सेकंड इस door handle डूर हैंड़ आपको 8 लेने हैं 50 रुपे के आसपास आपको handle मिल जाएगा अच्छा 6 in dez का 6 उन्ची से बाद आपको handle नहीं लेना है वनना वो kitchen में अच्छे नहीं लगते हैं 400 रुपे के आपके handle हो गए 6 basket लेनी है आपको 5 mm की basket का size मैं आपको बता ही चुका हूँ इसका cost जो निकल के आएगा जो मैंने कली rate लिए है 5 mm के वो 5000 रुपे के आसपास 100 रुपे या 1500 रुपे कम भी हो सकते हैं आपके 5000 रुपे के आसपास का आपको basket आजेंगी second is channel channel के 6 set लेने हैं आपको 400 रुपे का एक set आराम से मिल जाएगा 2400 रुपे के आपको channel पड़ गए third is PVC टकका tape टकका tape आपको matching का लेना है जो आपका पल्ले का front आ रहा है उसी matching में आप टकका tape लें और टकका tape अच्छी quality का लें 500 रुपे का या 500 रुपे का या 500 रुपे का वो company बाइस डिवाइड है कि आपको टकका tape मिल जाएगा hardware hardware में जैसे मैंने आपको L पत्ती, screw बताई थे और plastic वाली गिट्टी बताई थी जो हम pipe को install करेंगे उसके निये वो आपको तक्रीबन 1000 रुपे का आ जाएगा 1000 रुपे में से भी आपके पैसे बच जाएंगे then is fabi call, fabi call आपको लेना है वो आपको 210 रुपे के आसपास पड़ेगा MDF board जिसका size 4 x 8 होता है एक board में 32 square feet निकलता है हमको दो board लेने है 64 के square feet हो गया हमारा 58 रुपे से हमने board को लगया हुआ है different हो सकता है कि आपके cities में 50 भी मिल जाए 55 भी मिल जाए 60 भी मिल जाए बट हमारा यहां जो rate है वो 58 रुपे का है हम इसको 58 रुपे में last one and half month से purchase कर रहे हैं तो तकरीबन आपका 3712 रुपे का आपको board पड़ जाएगा next is labor जो सबसे important होती है सबसे जादा क्या होता है कि labor में problem ये आती है कि labor बहुत जादा rate मांगती है उसमें क्या करना है आपको बताना है मुझे इस तरीखे से kitchen बनवाना है हमने वीडियो भी आपको दे दिया है वीडियो भी आपको दिखाना है कि मुझे इस तरीखे से टेप मत बनवाना है किचेन अपना उसका लेबर रेट आप से जादे जादे 130-140 में बनवाना है बट आप 120 रुपे में वो आराम से मान जाएगा तो कि जादा वर्क नहीं है पाय भी खड़े करने है और पल्ले चलाने है तकरीबान इसका जो आप लेबर कॉस्ट मानिए अगर हम 120 से भी निकालते हैं तो 3000 रुपे की आपकी लेबर हो गई नेक्स्ट इस भाड़ा जो भी सामाल लेके आएगा रिक्षे वाला उसको भाड़ा तो देना ही होगा हमने 300 रुपे उसका भाड़े का भी इंस्टॉल किया हुआ है अब हमने सब को काउंट किया है आप भी कर सकते हैं 17,422 रुपे के आसपास इसमें कर्चा आ रहा है अब प्रॉब्लम ये है कि किचिन को बनवाया कैसे जाए इस रेट में फरस्ट किचिन को आपने ही बनवाना है अगर आप किसी इंटियर डिजाइनर किसी ठेकेदार किसी कारपेंटर को ठेका देंगे तो ये इस रेट में बन ही नहीं सकता आपको माटेरियल लाना है labor rate पे काम देना है तब ही आपका podler kitchen इस rate में बन सकता है जिस तरीके से मैंने आपको बता है गर आप उस तरीके से step by step kitchen बनवाएंगे तो इस rate में definitely आपका kitchen बन जाएगा एक बात का दिहान रखें ये long time कि नहीं अगर आप सोच रहे हैं ना तो पानी कडर है एलमूनियम यूज हुआ है ना तो इसमें पानी कडर है ना ही दीमक कडर है लकड़ी भी कम यूज हुई है तो आराम से जादा चलेगा कुछ बातों का ध्यान रखें जो इसके channel होते हैं channel पे कभी पानी न जाए क्योंकि इसमें grease और जो छोटी छोटी गोली होती है उसी पे पूरा ये channel चलता है अगर इसमें पानी जाता है तो ये problem करने लगेंगी दूसरी बात channel आपने वो steel में लोहे में लाले मैं फिर दुवारा बता रहा हूँ लोहे वाले channel लांग टाइम तक नहीं चलते हैं लोहे वाले channel आपको 25-30 रुपे सस्ते पड़ जाएंगे बढ़ क्या फाइदा आपको एक साल के बाद बदलने पड़ें और अच्छे कार्पेंटर से काम कराएं जैसे कि आपको ये कोई problem ना आए इसमें ऐसे ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें ये channel को सब्सक्राइब करें मिलते हैं next वीडियो में